अस्सलाम वालेकुम। तो जनाब कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। तो जी आज की रेसिपी है आलू cheese paratha. तो जी ये आलू के पराठे की थोड़ी सी ट्विस्टेड रेसिपी है। तो चलें चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। इसके लिए हमें तीन से चार अदद आलू चाहिए जिनको हम उबाल लेंगे और इनके छिलके उतार लेंगे। ये स्टफिंग तकरीबन आठ पराठों के लिए काफ़ी है। इसमें हम एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे। उसके बाद हम लाल मिर्च ऐड करेंगे। लाल मिर्च आप अपने स्पाइस लेवल के हिसाब से भी डाल सकते हैं, मगर रिकमेंडेड वैल्यूज़ ये हैं कि आप इन स्पाइसेस को लाइट ही रखें। अब इसमें हाफ़ टी स्पून काली मिर्च आएगी। इसके साथ ही हम इसमें दो हरी मिर्चें डालेंगे जो बारीक कटी हुई हैं। लास्ट में हमें सब्ज़ धनिया चाहिए जो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में होगा। सब इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद अब हम इसको हाथ की मदद से या पटेटो मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। इस स्टफिंग को हमने काफ़ी बारीक मैश करना है। इसमें हम कोई भी गरम मसाला या सूखा धनिया ऐड नहीं करेंगे। हमें इसका बिल्कुल ओरिजिनल टेस्ट चाहिए क्योंकि लेटर ऑन हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। तो ये देखिए जनाब, हमें इस टाइप का टेक्सचर चाहिए अपने स्टफिंग के लिए। तो अब जनाब हम अपने पराठे को असेंबल करेंगे। इसके लिए हमें थोड़ा सा खुश्क आटा ले लेना है। पराठे बनाने के लिए मैं चक्की का आटा यूज़ कर सकती हूँ, आप कोई भी आटा यूज़ कर सकते हैं जैसे मैदा या फिर फ़ाइन आटा भी। हम आटे को थोड़ा सा हाथ की मदद से फैला देंगे ताकि हम इसके ऊपर अपनी स्टफिंग रख सकें। अब हम इसके ऊपर एक चीज़ स्लाइस रख देंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें दो चीज़ स्लाइसेस भी रख सकते हैं। अगर आप अपने पराठे में स्ट्रिंग्स चाहते हैं तो आप मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। अब हम आलू की स्टफिंग का एक पेड़ा बना लेंगे और इसको एक टिक्की की शेप में दे के डो के ऊपर रख देंगे। अब मैं सारे कॉर्नर्स उठा के दरमियान में जॉइंट कर लूँगी। किसी किस्म का भी स्टफ़ पराठा बनाने के लिए ये सबसे अच्छा मेथड है। अब ये एक टिपिकल पेड़े की शेप में आ गया है और हम इसके ऊपर से एक्सेस आटा उतार लेंगे ताकि हमारी रोटी पतली बने। देखिए अब हमारा पेड़ा बिल्कुल तैयार है और अब हम इसको हाथ की मदद से थोड़ा सा फैला देंगे ताकि स्टफिंग इजीली और इवनली स्प्रेड हो जाए। अब हम इसको हल्के हल्के हाथों से बेलना शुरू करेंगे। आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसको मोटा या पतला रख सकते हैं। तवे को अब हम प्री हीट करेंगे और इसके ऊपर हम पराठा रख देंगे इसको हल्की आंच पे सेकने के लिए। ख्याल रहे कि पराठा तेज़ आंच पे नहीं सेकना, वरना ये क्रिस्पी नहीं बनेगा। अब हम पराठे के ऊपर एक टेबलस्पून घी ऐड कर देंगे और अगर आपके पास देसी घी है तो क्या ही बात है। देसी घी पराठे का टेस्ट और कलर दोनों ही डेवलप करेंगे।
हमारा पराठा नीचे से अच्छे से पक गया है और अब हम इसको फ्लिप कर देंगे और ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। तो जनाब ये घर में गूंदे बिल्कुल टिपिकल आटे का पराठा है। लोग आ, कलर लाने के लिए इसमें चीनी डालते हैं, जबकि मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला। मैं इसके ऊपर वन टेबलस्पून वाइट बटर डाल रही हूँ। आप सॉल्टेड बटर भी ले सकते हैं। अब हम इसको धनिया और सब्ज़ मिर्चों के साथ गार्निश कर देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और फ्लॉज को इग्नोर कीजिएगा। और इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें। खुदा हाफिज़।